आज हम तिहत्तर अट्ठासी आई सी का Board बनाएंगे जिसमें फोर चैनल आउटपुट है। तो आइए शुरू करते हैं। ये हमने P C B way dot com से पी सी बी बनवा कर मंगवाया है। कैसे मंगवाया इसके विषय में लास्ट में वीडियो में देखेंगे, पहले Board बनाएंगे। ये है इसमें लगने वाले components. सभी components के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप चाहें तो यूटी सोर्स से खरीद सकते हैं। एक रेजिस्टेंस है टेन के, क्वार्टर वाट में सारी रेजिस्टेंस, और चार पीस है टू के टू रेजिस्टेंस। तीन capacitor है वन यू एफ के, पचास वोल्ट में ही कम भी लगा सकते हैं यहाँ पर, लेकिन ये पचास वोल्ट में ही आते हैं ज़्यादातर। एक capacitor है सैंतालीस यू एफ पचास वोल्ट का, में पच्चीस वोल्ट भी चल जाएगा। चार capacitor हैं पॉइंट वन यानी एक सौ चार। चार डायोड हैं सिक्स से फोर, सिक्स से टेन हो या सिक्स से फोर कोई भी चल जाएगा। इसके बाद एक कनेक्टर टू पिन वाला और चार कनेक्टर हैं स्पीकर सॉकेट के लिए। एक कनेक्टर है तीन पिन का Audio के लिए और एक capacitor है सैंतालीस सौ यू एफ पच्चीस वोल्ट का। चार पीस हैं सैंतालीस के पोटेंशियोमीटर। एक आई सी है सी डी तिहत्तर अट्ठासी या टी डी ए तिहत्तर अट्ठासी भी लगा सकते हैं, एक ही बात है। Board पलटने पर ये components गिर जाएंगे, इसलिए अब ये निकाल लेते हैं, बाद में लगा देंगे।
अब कटिंग कर लेते हैं। उसके बाद Soldering. इस आईसी के सर्किट में बहुत ही कम components लगे हुए हैं। इसकी सप्लाई और पोटेंशियोमीटर अलग कर दिए जाएं तो केवल इसमें बहुत कम ही सामान रह जाएगा और छोटा Board हो जाएगा ये। अब जो हमने components निकाल लिए थे वो दोबारा लगा देते हैं, पोटेंशियोमीटर और कनेक्टर। अब Soldering हो गई। अब थिनर से वॉश कर देते हैं। वॉश करने से ये सोल्डर में से निकला हुआ ब्लैक पदार्थ सा ये सब साफ हो जाएगा। अब नॉब लगा लेते हैं। अब हीट सिंक लगा लेते हैं। वैसे तो इस आईसी के साथ बड़ी हीट सिंक लगनी चाहिए क्योंकि फोर चैनल है इसमें, तो ये गर्म भी ज़्यादा होती है, लेकिन थोड़ी लुक देने के लिए हम इसे छोटा कर लेंगे, अपने साइज के हिसाब से काट लेते हैं। अब निशान लगाकर होल कर लेंगे। अब कंपाउंड लगा लेते हैं। इसके साथ माइका लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
और ये हैं एक आठ के आधा इंची पेच, ये लगा लेते हैं। अब अब तैयार है आपका Board. अब इसमें अटैच कर देते हैं ट्रांसफार्मर। ये बारह वोल्ट पाँच एम्पेयर का ट्रांसफार्मर है। इसे पाँच एम्पेयर का बोलते ज़रूर हैं, लेकिन ये पूरा पाँच एम्पेयर का होता नहीं है। आप मार्केट में जाओगे इस टाइप का ट्रांसफार्मर मांगोगे तो पाँच एम्पेयर ही बता के इसे देते हैं। ये दो स्पीकर सॉकेट हैं, कनेक्टर वायर लगा लिए हैं इसमें। और ये है ऑक्स सॉकेट, फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए कनेक्ट कर लेते हैं। इस Board में Audio इन के लिए हमने दो दो Audio आपस में मिला दिए हैं, क्योंकि फ़ोन में या U S B M P three card में आप देखें तो दो ही मिलती हैं हमको Audio, तो दो से ही हम चार यूज करेंगे। पहले हम एक ही स्पीकर से अलग अलग वॉल्यूम टेस्ट कर लेंगे। हमेशा की तरह ये लीड हमारी कनेक्ट कर लेते हैं। यह है एक नंबर स्पीकर पॉइंट और एक नंबर वॉल्यूम, और ये है दो नंबर स्पीकर पॉइंट और दो नंबर वॉल्यूम, और ये है तीन नंबर स्पीकर पॉइंट और तीन नंबर वॉल्यूम, और ये है चार नंबर स्पीकर पॉइंट और चार नंबर वॉल्यूम।
अब सभी के साथ एक साथ प्ले करेंगे। अब बात करेंगे पीसीबी कैसे मंगवाया। सबसे पहले सर्च करेंगे पीसीबी पे, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ से साइन इन कर लेते हैं। अब यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ डिज़ाइन डालेंगे, फिर साइज़, फिर क्वांटिटी, फिर लेयर, फिर मटेरियल, थिकनेस और मिनिमम स्पेस, होल, फिर कलर। उसके बाद बाकी भी आप देखकर भर देंगे। फिर नीचे कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ Gerber file upload कर देंगे। थोड़ी देर बाद में ओके हो जाएगा। अब यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ एड्रेस डालने के लिए आ जाएगा। यहाँ ऑप्शन है पे करने के लिए, ओके कर लेंगे, पे करने के लिए आ जाएगा। फिर एक सप्ताह बाद ये हमें मिल गया। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दिखाने के लिए भी बहुत कुछ बाकी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।